Job after BCA Government sector में कहा job मिलेगी , private sector में आपको कहा job मिलेगी कितना आपका salary package रहने वाला है तो आज बात करेंगे career after BCA BCA के बाद में आपके पास क्या-क्या job options है कितनी आपको salary मिलने वाली है तो आज की वीडियो बहुत ही में outpun होने वाली है वीडियो में तक बने रहेगा और यदि आप चैनल पर पहली बार है तो यो सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल आइकिन को प्रेस कर लिजेगा तो साथ यो बात करते हैं केरियर आफटर BCA यानि कि BCA करने के बात में क्या आपके पास गौर्मेंट जॉब के आपशन है और कहा कहा प्राइवेट सेक्टर में आपको जॉब मिल सकते हैं किन-किन कंपनियों में आपको आप्शन मिल सकता है जॉब के लिए तो बात करते हैं साथ यो सबसे पहले गौर्मेंट जॉब की साथ यो BCA यानि कि Bachelor of Computer Application ये आपका एक तीन साल का Professional Degree Program है इसको करने के बाद आप graduate हो जाते हैं तो graduation level की जितनी भी vacancy आती हैं तो उनके लिए आप हो जाते हैं eligible तो सबसे पहले जो गौर्मेंट जॉब है साथ यो आप civil services में अपना career बना सकते हैं यानि कि civil service में जो UPSC का exam होता है उसके थुरू आप अपना ISPCS के लिए भी apply कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर क्या मांगा जाता है graduation मांगा जाता है graduation आप कर चुके होते हैं बात करें साथ यो दूसरी government job की तो साथ यो banking में आप अपना career बना सकते हैं जितने भी आपके bank है private government सभी में आपका IBPS के थुरू आपका selection होता है तो वहाँ पर भी आप eligible हो जाते हैं तो banking sector में भी आप अपना career बना सकते हैं बात करें साथ यो तीसरी government job की तो तीसरी government job है साथ यो central government के अंदर जो आपका SSC है staff selection commission हर साल exam conduct कराती है CGL का यानि कि combined graduate level तो आप graduate हो जाते हैं तो उसके थुरू आप अपना career बना सकते हैं इसमें आपका जितनी भी central government में आपका inspector कंस्टम में inspector आपका central excise में inspector तो आप उसके लिए आभिदन कर सकते हैं इससे आगे बात करें साथ यो fourth career option की जो government job में है वह हैसा आपका police का साथ यो ज जा सकते हैं बात करें साथ यो fifth career option की जो government job में है वह है साथ यो आप army में अपना career बना सकते हैं यदि आपको army में जाना था और NDA का exam आप नहीं clear कर पाए थे तो आप CDS का exam होता है CDS के थुरू आप अपना army में career बना सकते हैं बात करें साथ यो sixth career option की जो government job में है वह है सा सारी विकिंसी जाती हैं जो आपका computer operator के लिए हैं तो उसमें भी आप अविधन कर सकते हैं साथ इससे आगे बात करें और भी कभी सारी जितनी भी government job है जहां पर IT की company ही नहीं आप सभी field में आप computer operator की आवश्यक्ता होती है फिर चाहिए वो medical हो आपकी जितनी भी field है सभी में आपका computer operator चाहिए होते हैं तो आप BCA करके जो top most companies हैं IT की उसमें जा सकते हैं जैसे आपका IBM है, Oracle है, आपका Microsoft है, PTM है तो इनमें आप अपना career बना सकते हैं, Amazon है तो इसमें आपको अच्छा खासा आपका salary package मिलता है, यदि आप ये depend करेगा कि salary कितनी मिलती है तो साथिव ये depend करता है आपका कि किस college university से आपने किया है और आपका जो selection है वो किस company में हो रहा है, आपका Amazon में हो रहा है, फिलिप कार्ट में हो रहा है, आपका Microsoft में हो रहा है और maximum package की बात करें, तो साथियो 40,000,000 तक भी आपका package जाता है, यदि आप किसी अच्छे college university से अपना BCA complete कर लेते हैं, तो I think आपके जितने भी doubt हो खिलियर हो गए होगे, यदि अभी भी आपको कोई doubt ये question रहे गया है, तो आप में इसे comment box में पूछ सकते हैं, मैं जितने जल्द से जल्द होगा, उसका अंसर ये उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोसिस कर होगा, तो चलिए साथियों मिलते हैं, आप से नेक्टरी इस तरी की information साथ, अब तक के लिए जैहिन, जैभारत!